नमस्कार, स्वागत है आपका स्पेशल रिपोर्ट में। आज बात भूमाफियाओं पर होगी जो नेताओं और अफसरशाही के आड़ में सरकारी जमीन पर कब्जा जमा रहे हैं, लेकिन प्रशासनिक अधिकारी इस मामले पर आंख मूंद कर बैठे हैं और भूमाफियाओं का सरकारी जमीनों पर धड़ल्ले से कब्जा चल रहा है। इकोटेक वन कोतवाली थाना क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले हल्द्वानी गांव में बने एक प्राइमरी पाठशाला में नन्हे मुन्ने बच्चे आकर अपना भविष्य निर्माण करने की तैयारी कर रहे हैं, लेकिन भूमाफियाओं की उनके स्कूल पर भी नजर है। यहां भूमाफियाओं का प्राइमरी पाठशाला की जमीन पर कब्जा है और इसलिए 20 से 25 साल से लगातार जमीन पर उनका अपना कब्जा चल रहा है। सरकारी तंत्र भूमाफियाओं से जमीन से कब्जा वापस लेने में सक्षम नहीं है। इस मामले पर पैरवी कर रहे वकील राकेश नागर ने बताया कि एसडीएम दादरी को इस मामले की कई बार शिकायत दी जा चुकी है। एसडीएम दादरी द्वारा लेखपाल को पैमाइश के लिए भेजा गया था। हालांकि इस पूरे मामले पर जब उप जिलाधिकारी दादरी से बात की तो उन्होंने कहा कि इसे लेकर लेखपाल को आदेशित किया गया था कि वो पैमाइश कर सरकारी जमीन को चिन्हित कर उसे खाली कराएं। उप जिलाधिकारी दादरी ने बताया कि फिलहाल इसे लेकर नोटिस जारी किया गया है। जिन लोगों ने सरकारी जमीन पर अवैध तौर पर कब्जा किया है, सात दिन का उन्हें समय दिया गया है और सात दिन बाद कब्जा हटाने की कार्रवाई की जाएगी। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री yogi adityanath ने भूमाफियाओं को सलाखों के पीछे भेजने के लिए एंटी भूमि सेल बना दिया है, लेकिन हकीकत में एंटी भूमि सेल ऐसे भूमाफियाओं से जमीन खाली नहीं करा पा रहा है जिन लोगों ने सरकारी जमीन पर कब्जा किया हुआ है। अब देखना यह है कि किस प्रकार और कब तक भूमाफियाओं से सरकारी जमीन को जिला प्रशासन खाली करा पाता है। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। जुड़े रहिए NewZ World India के साथ। धन्यवाद।